आज हमारे पास है Samsung M zero two Android eleven, इसका गूगल आईडी लॉक हो, हो चुका है। तो अभी इसको कैसे रिमूव करते हैं बिना किसी एलाइन शील्ड एप्लीकेशन के द्वारा या सैमसंग अकाउंट, यानी आपको कुछ भी एप्लीकेशन की ज़रूरत नहीं है, ओनली वन क्लिक में वन क्लिक में FRP लॉक हट जाएगा। सबसे पहले इसको आप वेरीफाई कर लेते हैं कि इसमें गूगल आईडी लग चुका है। तो सबसे पहले एक वाईफाई को कनेक्ट कर लेना है। इसके बाद में मैं आपको बताऊंगा इसका गूगल आईडी लॉक हो चुका है और इसको एक वन क्लिक में कैसे FRP रिमूव करते हैं बिना किसी एलन शील्ड एप्लीकेशन के द्वारा या कुछ भी आपको सैमसंग अकाउंट या कुछ भी और एप्लीकेशन के द्वारा। सबसे पहले इसको कंफर्म कर लेते हैं कि ये गूगल आईडी लॉक हो चुका है। हमने एक वाईफाई कनेक्ट कर लिया है। अभी देख सकते हैं स्क्रीन पर स्किप का ऑप्शन नहीं आ रहा है, यानी अभी ये पूरी तरह से अकाउंट लॉक है। देख नेक्स्ट भी नहीं चल रहा है आपका। तो अभी इसको सबसे पहले हमें क्या करना है, स्विच ऑफ कर लेना है। अभी हमने वेरीफाई कर लिया, इसमें गूगल आईडी लॉक लग चुका है। तो सबसे पहले इसको स्विच ऑफ कर लेते हैं, पावर ऑफ कर देना है। अभी आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर जाना है, वहाँ पर आपको UnlockTool है, कंप्यूटर में आपके UnlockTool होना चाहिए या UMT Dongle जो भी आपके पास है। सबसे पहले आपको इस मोबाइल में मीडिया टेक सीपीयू है, तो मीडिया टेक में क्लिक कर देना और नीचे इरेज FRP यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। इस मोबाइल में आपका मीडिया टेक सीपीयू होता है, इरेज FRP पर क्लिक कर देना है। वेटिंग फॉर डिवाइस आएगा, नीचे आएगा ऑथेंटिकेशन और वेटिंग फॉर डिवाइस का ऑप्शन आ जाएगा। अभी आपको क्या करना है, मोबाइल को यूएसबी के द्वारा कनेक्ट कर लेना है। मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे पहले इसको यूएसबी के द्वारा कनेक्ट किस प्रकार से करते हैं, आपको वॉल्यूम अप की प्रेस करना है, खाली वॉल्यूम अप की प्रेस करना है और यूएसबी कनेक्ट कर देना है फ़ोन में। जैसे ही कनेक्ट कर दोगे फ़ोन में तो जो आपको UnlockTool है उसमें आपका ये फ़ोन कनेक्ट हो जाएगा। यानी कुछ अगर आपके पास ड्राइवर इंस्टॉल नहीं है तो इंस्टॉल कर लेना एम टी के, उसके बाद में ये सीधा कनेक्ट हो जाएगा। नीचे लिखा हुआ बाईपास का ऑप्शन आ जाएगा और वेटिंग फॉर डिवाइस की जगह ओके लिखा हुआ आएगा, यानी आपका कंप्यूटर पोर्ट कनेक्ट हो जाएगा। अभी नीचे अभी आपका फ़ोन कनेक्ट हो रहा है और FRP रिमूव हो रहा है। ये UnlockTool या UMT Dongle के द्वारा भी इसको अनलॉक कर सकते हैं। एम टी के सी पी यू इसमें अवेलेबल रहता है एम जीरो टू में, और ये Android 11 है। आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, वह खाली वन क्लिक कर देना है इरेज FRP पर। तो अभी मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा, उसके बाद में मोबाइल ऑन करके भी पूरा बताऊंगा। इरेज FRP ओके हो चुका है, यानी अभी FRP रिमूव हो चुका है। तो अभी मैं आपको मोबाइल को ऑन करके बता रहा हूँ। अभी हमारा जो FRP लॉक है वो रिमूव हो चुका है। ये देखिए मोबाइल की स्क्रीन पर, यानी अभी ये चार्जिंग का बताएगा। अभी आपको क्या करना है, इसका यूएसबी केबल रिमूव कर देना है फ़ोन से। ये चार्जिंग का एरो बताया, यानी ओके हो गया है। तो अभी इसको रिमूव कर देना है, आपका यूएसबी यूएसबी केबल कंप्यूटर से और फ़ोन से रिमूव कर देना है।
अभी ये ऑन नहीं होगा, इसके लिए आपको यूएसबी केबल रिमूव कर देना है। ये रिमूव कर दिया हमने यूएसबी केबल। अभी इसको पावर ऑन कर देना है। पावर ऑन की दबा के प्रेस करना है तो अभी हम मोबाइल हमारा ऑन हो जाएगा। अभी हमें क्या करना है, थोड़ी देर वेट करना है। थोड़ी देर वेट करने के बाद में मोबाइल ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा। जो स्टार्टअप प्रोसेस है वो आपको पूरा फॉलो करने देनी है। ये अभी हम मोबाइल को ऑन करते हैं। अभी ये थोड़ा टाइम लेगा। तो फ्रेंड्स, मैंने जो पूरा प्रोसेस बताया वो UnlockTool या UMT Dongle के द्वारा आपको अनलॉक हो सकता है। ये मोबाइल आपके पास मीडियाटेक सीपीयू अगर है इस मोबाइल में तो, तो मैंने जो प्रोसेस बता दिया है वो पूरा आपको फॉलो कर देना है। और अगर आपको कुछ भी हेल्प चाहिए तो नीचे मेरा जो WhatsApp का नंबर है वहाँ पर भी आप जाकर मुझे पूछ सकते हो। और ये जो अनलॉकिंग है वो पेड अनलॉकिंग है, तो मैंने पूरा वीडियो में बता दिया है। अगर आपको भी कुछ सैमसंग के FRP लॉक bypass करवानी है या तो ऑनलाइन करवानी है तो नीचे मैंने WhatsApp पर अपना नंबर दे दिया है, डिस्क्रिप्शन में WhatsApp नंबर है मेरा, तो वहाँ पर आप जाकर आप मुझे मैसेज कर सकते हो। और नीचे मेरे Instagram और सबके इनके भी लिंक दे रखे तो डीएम करके भी कांटेक्ट कर सकते हो। तो मैंने पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो में बता दिया है, तो इसके द्वारा आप इस मोबाइल को FRP bypass कर सकते हो। अभी मैं आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करके पूरा प्रोसेस बता देता हूँ एक बार, इसको पूरा आपको क्लियर करके कि अनलॉक हो चुका है। उसके बाद में आपको अगर कुछ हेल्प चाहिए तो नीचे WhatsApp पर का मेरे नंबर है डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ जाकर मुझे आप कांटेक्ट कर सकते हो। और अनलॉकिंग करवानी है अगर आपके पास, आपको भी ऑनलाइन FRP लॉक है, गूगल आईडी लॉक है जो आपके पास है, वो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। आपको अच्छी रेट में आपको अनलॉक करके दे दूंगा मैं। जो भी प्रोसेस है, जो भी अलग-अलग चार्ज है वो मैं आपको बता दूंगा WhatsApp पे ही। तो फ्रेंड्स, मैंने पूरा वीडियो आपको ट्यूटोरियल के साथ में बता दिया है, तो इसको ईजी तरीके से, एकदम ईजी तरीके से FRP कर सकते हैं गूगल Android 11 में, क्योंकि Android 11 में अभी जो नया जो प्रोसेस सिस्टम आया है सिक्योरिटी में तो बहुत टफ है। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना और मेरे इस ट्रिक के लिए एक लाइक ज़रूर कीजिए। फ्रेंड्स, वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना।